हलो एवर्बर मैं आजाक के रहे हूँ 3PHK सोगज का वो भी मेट्रो के केवल 400-800 मीटर के दूरी पे लिफ्ट कार पाकिंग सारी फरसिलिटीज है आपको पड़ावत से घर खाईना है ना सपनों को घर आप धून दीते रहे होगे वो भी दिल्ली की प्राइम लोकेशन में आज चलो पड़ावत से इस अपार्टमेंट की पूरी टीटेस चानली के लिए देखिए आगे की वीडियो 3PHK सौगज में बना बहुत ही लग्जुरिय सा घर है यहां से आपके घर की एंट्री होती है जी हाँ आप देख सकते हैं यहां का ओम्बेंस कितना प्यारा है बहुत ही बड़ा लिविन रूम है इस घर में आपको मिल जाता है इतना बड़ा सा लिविन रूम, वार्श रूम, मॉडिलर किचन, थ्री बेड्रूम और ब्यूटिफुल बाल्कुनी आप देख सकते हैं रूम आपको कितना बड़ा मिल रहा है और आपको रूम की डीटेल्स तेखे न तो आप देख सकते हैं की मतलब एक-एक छीज कितनी सुन्दर तरिगे से बनाए हुए है राइट, हम अब आते हैं DJS पे, तो सबसे पहले बात करते हैं, वालपेबर थी, आप देख से यहां पे, एक्टम यूरूँ सा वाइब है, एक्टम बहुती बीची सी वाइब है, बाल पेपर का जो कालर्स है, पूरा जो प्रिंट है, और इंफाफ वालपेबर की क्वालिटी इवन पॉलिटी है आपके जो पूरे हॉल को है ना पूरे लिविन रूम को बहुत ही अच्छा लुगते रही है उसके पर अपका ध्याल इन पे तो ज़रू गया ही होगा तो जो जो आप यहां पर सोफा लगाते हैं आपको फ्लोरिक जो है वो मिल जाती है वाइट टीसंट टाइल और बहुत ही प्रॉपरली फिटेड है एवरिटिं इसके बाद अगर हम फॉल सिलिंग के बात करें आप फॉल सिलिंग देखिए प्रॉपरली एकड़म क्लीन डिजाइन से ग्राफिकल स्ट्रॉक्चिलर डिजा है और बहुत ही बड़ाए फॉलिंग आराम से मतलब मोहतीं प्राणा लग रह आपके रोम की जोगा बड़ा है लेविंग अमने आपके आपके Sofa के Scosset में आपको मिल रहा है आपका TV panel, TV panel आप देख सकते हैं, यहां पर कितना बड़ा है, जी हां, आराम से यहां पर सतन का TV आ सकता है, होम ठीटर बन सकता है, आपका इपूर TV panel से, साथ में आपको extra decorator space दी गई है, wooden quality बहुत अच्छी है, extra इतनी सारी spacer और draws औरने कि यहां पर आराम से अपनी जो भी तरुवत का समान है, extra समान है, वो आप रख सकते हैं, living room में आपको left side पे मिल जाता है, यहां पर आपके split AC लगाने की चलिए, so यहां पर हो लग गई आपके split AC, extra switchers भी है, switchers के परिशान्ते भी नहीं हो रहे हैं, so मैंने आपको आपके living room में दिखा लिए, आपका TV panels, fall ceiling, wall people, extra designs and flooring as well, अब आपको इस living room से attach मिलता है, आपके common washroom भी, चलिए मैं आपको दिखाते हूँ, आपके common washroom का थोड़ा सा लुख, So, ये था आपका common washroom, अब हमने common washroom तो देख लिया, अब आपके living room से attach आपको और क्या मिलता है, आपका modular kitchen, चलिए, आप चलते हैं, आपके modular kitchen के तरब और दिखाते हैं आपको यहाँ की details, Modulate kitchen, इतना बड़ा जो kitchen है आपका, आप देख सकते हैं, oh my god, बहुत ही जादा spacious kitchen है, बहुत ही जादा spacious kitchen है, और आप देख सकते हैं कि, जो tiles की भी fitting है, and every particular details, इतना प्यारा लुकारा है इस kitchen का, आप देख सकते हैं, यहाँ पी slow period आपको मिल रहा है, बहुत बड़ा slow period मिल र आप अपे proper hydraulic technology के साथ में, जहाँ पे आप अपढ़ाम से, आप काफी सामान रख से के, enough, बहुत ही सारा सामान, one, two, three, four, five, six, seven, बहुत सारे cabinets है, okay, और अपर आपको यहाँ पे extra space में मिल रही है, साथी आपको नीचे भी आपकी cabinet मिल रही हैं, obviously, जहाँ पे आप आप सारे बर्थन यह पिथल फिर उत पिर अफेय से तक के आप अपने अबटन देय उते निवह यूट है तकी आप उसको जगा दर्स टकेए वरी क्यूट सा ब्यूटिफुल सा लुग तो यो किचिन आस वर हमने देखते हैं आपका मॉडिलर किचन इसके बाद हम चलते हैं कहां हमारे पहले बैद्रूम की तरफ किचिन से निकलते ही लेफ साइड में आपको आपको दिखेगा पहला बैद्रूम आजाएए अब आप द बैट लगाएंगे चाहिए छे वाइचे का बैट भी लगाएंगे तो काफी सारी जगह बच जाती है क्योंकि एक्स्टा आपको जो वाड्रोब है काबने अल्री लगाओ मिल रहे तो उसके लिए अपको परिशानी नहीं होगी एक्स्टा जाता समान लगाना नहीं पड़े वाल्स आप देखें यहां पर रूम कर जो और है तो पर यह से क्रीमिश वाइच है जो की बहुत ही प्यारा और सटल कलर है रूम को प्यारा लुक दे रही है और वाल्पीबर आप देख सेते हैं वाल्पीबर बिल्कुल गूर्डर अं शाइन लुजरियस लोक है काफी जात वाल्पीबर की क्वालिटी भी एवन है आप देख सेते हैं फॉल्स लिंग इतना सुंदर है न मतलब रूम की एकना शोगा बढ़ा दिया आंकों को बहत ही साथ आप भाह रही है मैं बता रहे हूँ येलो कोव लाइच और इस वाइच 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 पुरा कॉमिनेशन ह इस रूम से आपको अनेक्टद मिलेगी आपको बालकनी तो चलिए अब देखते हैं हमारी बालकनी का थोड़ा साथ व्यूव So ये रही आपकी प्यारी सी बालकनी आप देख सकते हैं पलने प्रसमीर टाइम बिता सकते हैं आप देख सकते हैं यहां पर आपको प्रसमीर ताप भी labi तो ऑप गल जातो है तरफ को बाल करनें particular थोड़ा हो आफिए यहां पर new है और देखते हैं यहां बहुत ही प्रॉपर ली ताल्स फिटिंग है और उपर इंफाक्ट एक्स्ट्रा स्पॉटलाइट भी लगी हुई है ताकि आपको रात में इस शाम की टाइम पर लाइप ज़ाने वे बहुत परशानी रहा हूँ So this was your beautiful beautiful balcony जहां पर आप आराम से अपना quality time spent कर सकते हैं अब हम नहीं balcony को देखनी तो पहले bedroom के बाद हम चलते हैं master bedroom के तरफ आप यह master bedroom की details आप देख सेते हैं यहां पर बहुत बड़ा है bedroom बहुत ज़्यादा बड़ा है Like आप इसे देखेंगे ना तो आपको actually मन से निकलेगा आपके एक master bedroom आप देख सेते हैं यहां पर जिसे बहले बात करते हैं हम TV camera आएगे देखे TV cabinet आराम से 70 inch का TV आज़ी जो लाइग बहुत ही आराम से लग जाएगा वोड की quality भी बहुत प्यारी है बहुत सारी extra space यहां पर है आपको तक यहां पना समान लग सके extra cabinets जहां पर आप काफी समान आप अपना लग सकते हैं यहां पर मतलब आप देखेंगे वोड की quality भी बहुत अच्छी है design भी बहुत प्यारा है तो कोई भी परशान ही नहीं होने टीव बगारे का इंस्टालेशन होने में टीवी पैनल की अपाज़स साइब में बहुत पर आप देख रहे हैं एक्जाक्ली मेरे कोड से बहुत नाच कर रहा है आप देखेंगे ग्राफिकल डिजाइन से बहुत अच्छी है रूम के औरा के साथ बहुत ही अच्छी तरीके से जा रहा है यान रूम का पूरा लुक आ रहा है ना बहुत ही शोगा बढ़ा रहा है ठीक है बॉल पर की कॉलिटी अगे बहुत ही जादा अच्छी है और हम देख सते हैं उसकी बाद आपको सेम उस कलर से कॉडिनेट करते हुए हमें मिल रहा है हमारा काबिनेट जो की बहुत बढ़ा है पूर बहुत बढ़ा का बढ़ा बढ़ा बार वाटरोब है उपर आपक आपको आपको आक़र यहांपर तू वोटरोब मिल रहा हैं इस इस बसणोघ एंड की आपके है यह वड वार्टरोब पूरब पुरा प्लस सेुंदियर इसके बाद हम बाद केते हरा हमारे थैंड मिल रही है वाय I decent tiles वाली flooring जो कि again well fitted tile से उपर fall ceiling पे अगर जाए fall ceiling बहुत ही unique design है बहुत beautiful है like legit बहुत ही प्यारा है yellow pop lights और white pot lights का again बहुत ही प्यारा combination है structural and clean design so this was your live and room okay इसमें हम साथी में अगर आए right side पर so right side में आप देख सते हैं आपको यहां पर window इसी के space में बिल जाती है और नीचे आपको ventilation space मिल जाती है that is your traditional window okay इसके बार हम चलते हैं हमारा personal washroom जी आपको personal washroom मिल रहे हैं आपके इस bedroom के साथ that is your master bedroom चलिए देखिए थोड़ा सब यह हमारे इस personal washroom का so this was your own personal washroom of the master bedroom जी आपने देखिए लेगे होगे कि sanitary fittings वगरे किती प्यारी है tiles का look इतना अच्छा आ रहा है और washroom का पूरा लूग बहुत अच्छा है face भी काफी जादा है plenty of face चलिए हमने देख लिए living room हमने देख लिए हमारा प्यारा सब क्यूँ सा kitchen पहला bedroom mode और master bedroom हमारा common washroom आप हम कहाँ चलेंगे हमारे third bedroom की तरह जिसको आप बरा सकते अबना guest room या जो भी आपकी वरज़े हो यह देखिए आप अपका room आप देख सकते हैं बहुत ही beautiful है once again मतलब कुछ शिकायती नहीं होनी है TV पानल इतना beautiful है ना यहाँ का आप देख सकते हैं आपे extra extra आपको सब चीज का structurally properly ऐसा designed है जहाँ पर आपको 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 सब चीज का स्ट्रॉक्चरली प्रॉपर्ली ऐसा designed है जहाँ पर आपको आपको सब्सक्राइब लगा सकते हैं अगे विद हाइड्रोलिक टेक्नाजी और वोट की quality अगें बहुत ही प्यारी है अगेर हम वाल्स देखे तो वाल्स आपको decent इंगडम वाइट बिला किसी वाइट decent tiles मिल रही है जो कि बोहत ही प्यारा लुग दे रही है आपके इस third bedroom को और शोवा बड़ा दे रही है अब अगर हम देखे आपका ventilation space तो यह है आपका ventilation space आपको मिल रहा है window traditional window उसके उपर आपको मिल रही है आपको window AC के चगार जी हां यहां पे आपना AC लगवास होते हैं tube light आपको लगे रही है बहुत सारी spotlights लगे वे मिल रही है हम अगर देखी फॉर्स इलिंग में तो आप देख से हैं white जो spotlights है उसके साथ yellow cove lights का बहुत ही प्यारा लोग आ रहे हैं so this is your whole third bedroom मैं आपको third bedroom की सारी एक-एक-एक details बता दी जो की very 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 impressive है हमने इस गन में कहके देख लिया हमें यह आपे दो washrooms मिल रहे हैं जिन में से एक है आपका personal washroom और एक है आपको common washroom जो की आपके living room से attached है दो दो तीन तीन हाँ इन दो बहुत ही बढ़िया वाले tv panels है washrooms है आपको प्यारा सा kitchen है बहुत ही बढ़िया सी बड़ी balcony है lift और car parking दोनों है मैं आपको बता दो कि यह जो घर है आपको यह 3 वे अच्छे मिलता है building के front side पे यहां बिजली की कोई परिशानी नहीं हुनी है पाव बाकप बहुत सब कुछ बढ़िया है और आपको जो पानी है वो भी सामसीवर और डिली जल बोर दोनों से आता है यह आपको घर मिलता है द्वार का मोर मेट्रो सेशन के केवल 400-500 मीटर की दूरी पर और बहुत ही अच्छी लोकेशन में है यह आपको सारी की सारी हमेलिटी आसपास मिल जाएगी चाहे वो बड़ा से बड़ा स्कूल हो कॉलेज हो हॉस्पिटल सो इतने जारे हैं कि मतलब कुछ अमेर्जंसी में परिशानी नहीं होनी है मार्केट बिलकुल में मार्केट बहुत ही जाधा पास है वोकिंग एरिया है पास में पार्क से एन एफ्रिटीं यू कुट एवर आफ वार्स पॉर इस घर में आपको वो सारी क्वारिटी जो आप अपने सपनों के घर में चाहते हैं जी हां अगर आपको इस खर को आज के आज खरीदना है और आप चाहते हैं कि आप बस पड़ाबट से दिली जैसे प्राइम लोकेशन में आप पुनास अपनों को घर करीड़े तो फिर दिये गई पॉन्टाक्स में पड़ाबट से कॉल लगाई है और घर को अपना बनाई है इस घर की प्र कि आप को से अभ झटार ठाइब पूच्ट से कॉलने है